वहीं जम्मू कश्मीर के उधमपुर में आतंकियों की फायरिंग में सीआरपीएफ इंस्पेक्टर शहीद हो गए हैं। सीआरपीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस की ज्वाइंट ऑपरेशन टीम रामनगर के चील इलाके में रूटीन पेट्रोलिंग पर थी और इसी दौरान आतंकियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। शहीद सीआरपीएफ इंस्पेक्टर की पहचान हरियाणा के जिंद के कुलदीप कुमार के तौर पर की गई है। फिलहाल पुलिस इस इलाके में search operation चला रही है। वहीं बिहार के सिवान से बड़ी खबर आ रही है। अपराधियों ने गोलीबारी की है। युवक को इस गोलीबारी में गोली लगी है। लकी बाजार में ये गोली मारी गई। गांव के ही लोगों पर गोलीबारी करने का आरोप है। गोरिया कोठी क्षेत्र की ये घटना और इस मामले की जांच में अब पुलिस जुट गई है। तस्वीरें आपके सामने, जहां पर युवक को गोली मारी गई। इस वक्त इस युवक को इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया है। गोली लगने से दीपक कुमार यादव जख्मी है। सिवान सदर अस्पताल में इलाज की तस्वीरें आपके सामने हैं। गंभीर स्थिति को देखते हुए हालांकि डॉक्टरों ने इस शख्स को बेहतर इलाज के लिए गोरखपुर रेफर कर दिया। वहीं बड़ी खबर छपरा से, चाकू मारकर युवक की हत्या कर दी गई है। युवक की हत्या से इलाके में हड़कंप मच गया। स्टेशन रोड कोली मंदिर के पास हत्या की वारदात को अंजाम दिया गया। भगवान बाजार इलाके की यह घटना है। पुलिस इस पूरे मामले की तहकीकात में जुट गई है। हालांकि युवक की हत्या किन लोगों ने की, इसके पीछे की वजह क्या थी, इसका खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन पुलिस कह रही है कि तफ्तीश शुरू है। तो भगवान बाजार इलाके की इस घटना में युवक की चाकू गोदकर हत्या कर दी गई, लेकिन इस घटना के पीछे की वजहों को अभी तलाशा जा रहा है। जो अपराधी हैं वो कौन है, इसकी पहचान में पुलिस अब इस वक्त जुट गई है। वहीं बेगूसराय से बड़ी खबर आ रही है। गर्भवती सिपाही को बेरहमी से पीटा गया है। महिला सिपाही और बहन के साथ मारपीट की गई। आपसी विवाद को लेकर बताया जा रहा है कि दो पक्षों के लोग एक दूसरे के आमने सामने आ गए। हमले में महिला सिपाही समेत 5 लोग घायल हैं। गढ़पुरा थाना क्षेत्र के मालीपुर गांव की यह घटना। कटिहार पुलिस में ये महिला सिपाही कार्यरत हैं जिनकी पिटाई की गई है। महिला सिपाही रिंकी कुमारी ने राजकुमार सहनी, जवाहर सहनी और उनके परिवार के सदस्यों पर मारपीट करने का आरोप लगाया है। महिला सिपाही ने यह भी आरोप लगाया कि उसकी बहन को जबरदस्ती खींच कर ले जाया जा रहा था, जिसका विरोध महिला सिपाही की तरफ से किया गया और इसी दौरान आरोपियों ने इनकी जमकर पिटाई कर दी।
बहन उधर से आ रही थी, दो घर है मेरा, आ रही थी उधर से गुड्डू कुमार आया, बोला ना कि मेरे साथ चलो।
हम्म। हम्म।
वो बोले कि हम कहाँ जाएंगे, तुम्हारे साथ नहीं जाएंगे।
अच्छा।
उधर से सिकंदर सानी, रंजीत सानी आया, उसको ज़बरदस्ती खींच रहा था कि चलो तुम मेरे साथ ऐसे वैसे।
हम्म। हम्म।
तो हम उधर से आ रहे थे, हम बोले कि रे काहे खींच रहा है इसको, बताए तुमको अभी हम तो बस क्या कहते हैं अभी जाए थाना। हम बोले कि बिहार पुलिस बन गई तो बहुत बड़का बन गई है तुम, तो तोरे जान से मार देंगे, न तू रहेगी या न क्या कहते हैं केस फौजदारी करने जाएगी।
अच्छा। हम्म।
दोनों बहन के घसीटने घसीटने।